ओहो तो आगे तुम बड़ा जल्दी आगे हमेशा तो लेट करके ही आना है तुमको वहीं गयते ना क्यों गयते अरे यार मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ जवाब क्यों नहीं दे रहे हो खाना लगा दो कितनी बार कायें वहां मत जाया करो, जब भी जाते हो दस बाते सुन कर आ जाते हो और आने के बाद मूल लटका वा रहता है तुम्हारा कम से कम एगलास पाणी पिला दो वहां जाए बीना तो तुमको रहा नहीं जाता है तुम ना आज फैसला करि लो यह मैं ऐसे ही सोजाओं सोजाओं? क्या सोजाओं? आज ना तुम फैसला करी लो फिर तुमको जो करना है, करते रहना वहां से आने के बाद ऐसे बैठ जाते हो जैसे पता नी क्या लुट गया हो तुमारा अरे यार नहीं देखा जाता मुझसे तुमारा यह उदास चाहरा तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता ना? तुम्हें कोई फिक्र ही नहीं है मेरी पता नी यह सब कब तक चलेगा? भगवान के लिए मुझे जीने दो हाथ जोड रही हो तुम और तुम्हारे परिवार के बिच पिस गई हूँ मैं नहीं देखा जारा मुझसे यह सब न तुम मेरी बाते सुनते हो और नहीं तुम्हारे परिवार वाले कब तक चलेगा यह सब? आज बता दो तुम मुझे अरे कुछ सुनते क्यों नहीं हो तुम सुनो तुम पहले मेरी बाद तुम्हारे लिए मैं ज्यादा जरूरी हूँ या तुम्हारे परिवार वाले मेरे लिए सबसे ज्यादा जरूरी मैं था मैं मरा नहीं हूँ लेकिन अब जिन्दा भी नहीं हूँ अचैने जैसे कोई जिन्दा लाश हुआ हू तुम्हें लगता है कि तुम्हारे लिए मैं अपने घरवालों को छोड़ दू और उन्हें लगता है कि मैं शादी के बाद अब उनका नहीं रहा समाज वाले कहते हैं कि शादी के बाद एक लड़की पराई हो जाती है लेकिन एक लड़का शादी के बाद पराया नहीं बलकि बुरा हो जाता है किसको किसको खुश रखे समझ ही नहीं आता बीवी और परिवार में उलज कर रह जाता है एक लड़का सब के खुशी का देखते देखते पता ही नहीं चलता कि आखरी वार खुद को कब खुश किया था और सबसे जादा बुरा तो तब लगता है जब सब को खुश रखते रखते वो खुद बुरा बन जाता है परिवार को खुश करो तो बीवी बुरा मान जाती है बीवी को खुश रखो तो परिवार बुरा मान जाती है पीस रहों यार मैं लड़के को दो रहों पे लाकर खड़ कर दिया जाता है जहां एक रह बीवी की तरफ तो दूसरा परिवार की तरफ जाता है नहीं चल सकता मैं दोनों राहों को साथ लेकर एक को चुनू तो दूसरे के नजर में गलत हो जाता हूँ तुम तो अपने मापापा से रोज बात करती हो लेकिन मैं तो अपने भरवालों से खोशी का इजहार तक नहीं गर पाता हूँ खोशी तो छोड़ो बात तक नहीं गर पाता हूँ मुझे पता ही नहीं कि क्या बात करना है शादी के पहले तो सब कुछ ठीक रहता है तो फिर शादी के बात सब बदल की हो जाता है मैं पहले बहुत अच्छा लड़का था लेकिन अब सबसे बुरा बन गया हूँ तुम मुझे कहती हो कि अपने परिवार को छोड़ो यही बात अगर मैं तुम से कहूँ कि तुम अपने परिवार से बात करना बन कर दो उनको छोड़ो तो क्या तुम उनसे बात करना बन कर दो भी क्या तुम उनके बगहर रह पाओगी क्या तुम उनके निजर में अच्छी रहोगी सोचे ना इस बारे में चाथ